आज मैं एकदम फुली फुली और स्पॉन्जी Vegetable Tadka Idli बनाऊँगी। अगर आपकी इडली भी सॉफ्ट नहीं बनती तो बिल्कुल इसी मेजरमेंट से बनाएँ, आपकी इडली बहुत ही बढ़िया बनेगी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। इसके लिए लेंगे एक कप सूजी, इसमें डालेंगे आधा कप फ्रेश दही, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, थोड़ी काली मिर्च डालेंगे, भुना हुआ जीरा डालेंगे। कोई और मसाला आप डालना चाहते हैं तो वो भी डाल लें। अब इसमें पानी डालेंगे, थ्री फोर्थ कप मैंने पानी लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे। डिपेंड करता है आपकी सूजी कितनी मोटी है, तो अगर मोटी सूजी होगी तो पानी थोड़ा ज़्यादा लगेगा। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इस बैटर को पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने दें ताकि सूजी फूल जाए। तब तक इसके लिए हम तड़का बना लेंगे। एक पैन में थोड़ा सा घी या तेल लेंगे, इसमें डालेंगे राई। लो फ्लेम पर इसको भून लेंगे, फिर इसमें थोड़े से तिल डालेंगे, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करेंगे, फ्लेम को लो रखेंगे। और इसमें डाल देंगे कड़ी पत्ता और थोड़ी सी इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालकर फ्लेम को बंद कर देंगे और इस तड़के को हम बैटर में मिक्स करेंगे। अब ये देखिए सूजी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालें मनचाही सब्जियाँ। मैंने इसमें प्याज, शिमला मिर्च, बीन्स डाल दी हैं। आप जो सब्ज़ी भी डालना चाहते हैं इसमें डाल लें। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पनीर भी डाल दिया इसमें। अब इसमें तड़का भी मिक्स कर देंगे। साथ ही मैंने कुकर में पानी डालकर गर्म होने के लिए रखा हुआ है। तड़का इसमें डालने के बाद मैं थोड़ा सा पानी भी डाल रही हूँ क्योंकि बैटर थोड़ा गाढ़ा लग रहा है। अब इसमें एक सैशे डालेंगे इनो फ्रूट सॉल्ट का और थोड़ा सा पानी और डाल देंगे इसमें। बहुत ज़्यादा पतला बैटर नहीं बनाना और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। पानी डालकर इनो को थोड़ा एक्टिवेट कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इनो डालने के बाद इसको फेंटना नहीं है, सिर्फ मिक्स ही करना है। अब इडली प्लेट्स को थोड़े से ऑयल से ग्रीस करेंगे और सारी प्लेट्स में बैटर को डालने के बाद टैप करेंगे ताकि कोई एयर बबल ना हो। अब इसको 15 से 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पर स्टीम कर लेंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया फूली फूली इडली बनकर रेडी हुई है। ठंडा करने के बाद इसको प्लेट से निकालेंगे। मैं आपको दिखाती हूँ कितनी जालीदार इडली बनेगी। अगर आपकी इडली ऐसे जालीदार नहीं बनती तो बिल्कुल इस तरह से बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और मुझे फॉलो करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.